नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप दिसंबर का खास राशिफल आपके साथ अपने घर से। <laughs> मैं हूँ आपका AstroFriend संतोष संतोषी। एक नया कैमरा लिया गया, उसी से ये ट्रायल चल रहा और उसी से ये शूट कर रहे हैं, हम घर से ही शूट कर रहे हैं इस समय। दिसंबर महीने के राशिफल में थोड़ा सा विलंब हुआ है, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि विलंब आपको आनंद ही दे रहा होगा, क्योंकि बिल्कुल जो ताज़ा ताज़ा मिलता है वो आनंद ही कुछ और देता है कि नहीं। बासी तो बहुत सारा आप लोगों ने सुन लिया होगा, क्योंकि हमें पता चल जाता है कि आप लोग और किसके किसके चैनल पर जाकर के वीडियोस देखते हैं, सर्च करते हैं। जेन्युइन देखें, जायज देखें, सही देखें, अच्छा देखें। हम आप लोगों से यही प्रार्थना करते हैं, यही दुआ करते हैं। और बिल्कुल इस समय आप हमारे घर के अंदर हैं और हम आपके हृदय के अंदर हैं। बात करेंगे सिंह राशि से लेकर के वृश्चिक राशि तक का दिसंबर महीना कैसा जाएगा। गोचर बता देता हूं। वृश्चिक लग्न का उदय रहेगा दिसंबर में, लग्न में ही सूर्य रहेंगे, धनु राशि में बृहस्पति, शुक्र, शनि और केतु द्वितीयस्थ रहेंगे। गोचर जब 1 दिसंबर को सुबह सूर्योदय होगा। चंद्रमा मकर राशि में, नक्षत्र जो है राहु मिथुन राशि में, मंगल और बुध ये रहेंगे तुला राशि में। चंद्रमा का नक्षत्र उत्तराषाढ़ रहेगा, ये खास तौर पे सूर्य का नक्षत्र होता है। इसके बाद श्रवण नक्षत्र का उदय होता है। इन्हीं ग्रहों पर आधारित रहेगा। अच्छा, सूर्योदय के समय में तुला नवमांश रहेगा। इन्हीं ग्रहों पर आधारित रहेगा सिंह राशि से लेकर के वृश्चिक राशि तक का पूरे माह का, पूरे दिसंबर महीने का राशिफल। सबसे पहले सिंह राशि, शिक्षा, कोई चिंता न करिएगा। शिक्षा क्षेत्र में बिल्कुल स्थितियां आपके पक्ष में रहेंगी। कुछ ऐसी भी शिक्षा आप ग्रहण कर सकते हैं जिसके लिए आपने कभी सोचा भी नहीं था। कहीं बाहर जाकर के आप अचीव कर सकते हैं, कुछ अवार्ड ले सकते हैं। सिंह राशि वालों के लिए अनएक्सपेक्टेड ग्रोथ एजुकेशन सेक्टर में दिखाई देता है पूरे दिसंबर महीने में। लेकिन व्यापार में रुकावट आ सकती है। बिजनेस में कुछ समस्याएं ऐसी गंभीरता के साथ आपके समक्ष आएंगी जो आपने कभी कल्पना नहीं किया था। बिजनेस आपका प्रभावित होगा, थोड़ा सा रिस्क लेना भारी पड़ेगा। कोशिश करिएगा कि साझेदारी अगर आप कर रहे हैं, पार्टनरशिप अगर आप कर रहे हैं, तो उसमें कुछ बड़ा रिस्क ना लीजिएगा, ज़्यादा निवेश ना कर दीजिएगा। खास तौर पर 20 तारीख से लेकर के 26 तारीख के बीच में। सिंह राशि, प्राइवेट सेक्टर, यहाँ नौकरी में प्रमोशन के चांसेस हैं। कहीं दूर देश से की यात्रा भी हो सकती है। बाहर जाकर के भी आप शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं, जो आपके लिए बेहद सकारात्मक और शुभ रहेगा। सिंह राशि, दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत अच्छा रहेगा। परिस्थितियां आपके पक्ष में रहेंगी। पति पत्नी एक दूसरे को समझने की कोशिश में कामयाब रहेंगे, जो आपके लिए बेहद सकारात्मक रहेगा।
खासतौर पर 11 तारीख से लेकर के 14 तारीख के बीच में कुछ स्थितियाँ बच्चों के कारण कष्टप्रद हो सकती हैं। सिंह राशि दिसंबर महीना खास तौर पर लव लाइफ वालों के लिए लव लाइफ में चिंता की कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर आपकी स्थिति हर प्रकार से सकारात्मक है, पॉजिटिव है, उन्नतिदायक है, संकेत अच्छे हैं। सिंह राशि स्वास्थ्य, बैक की प्रॉब्लम बहुत होगी, हड्डी की दिक्कत हो सकती है। 16 से 22 के बीच में किसी तरह की सर्जरी हो सकती है। 26 से 30 तारीख के मध्य में कुछ परिस्थितियाँ आपके हाथ से बिल्कुल निकलने वाली रहेंगी स्वास्थ्य के मामले में, सावधान रहिएगा, उपाय हम बताएँगे। कन्या राशि, पढ़ाई पूर्ण कर लेंगे आप। दिनांक 10 तारीख से लेकर के 18 के बीच में जो एग्जाम देंगे क्वालिफाई कर जाएँगे आप, इंटरव्यू आदि में सफलता मिलेगी। विद्यार्थियों के लिए कन्या राशि वाले दिसंबर महीना अच्छा रहेगा। थोड़ा सा मानसिक चिंता हो सकती है और हेल्थ इशू की वजह से कुछ शिक्षा प्रभावित होगी 26 से 30 के बीच में। दिसंबर महीना 2019 का अंतिम महीना कन्या राशि व्यापार बिजनेस में बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। 11 से 16 के बीच में स्थितियाँ आपके पक्ष में रहेंगी, रुके धन की प्राप्ति होगी। 18-19 के बीच में माता-पिता के बीच कुछ वैमनस्य की स्थिति आ सकती है। पारिवारिक विसंगतियाँ आपके पक्ष में नहीं है, जिसको लेकर के आप चिंतनशील हो सकते हैं, चिंतित हो सकते हैं। बाकी चीजों के बारे में बात कर लें तो प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में प्रमोशन के चांसेस 13 और 14 तारीख के बीच में बन रहे हैं। 16-18 के बीच में कुछ दोस्तों के साथ मनमुटाव हो सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर में धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, शादी की बात फाइनल हो सकती है। 22 से 24 के बीच में कोई जमीन जायदाद में निवेश कर सकते हैं। मकान परिवर्तन के भी संकेत दिसंबर महीने में कन्या राशि वालों को दिखाई देते हैं गवर्नमेंट सेक्टर के। दाम्पत्य जीवन, यहाँ पर कुछ मामला आपके विरुद्ध जा रहा है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन हाँ इतना जरूर है कि मैरिड लाइफ में कुछ स्थितियों को अपने पक्ष में करने की कोशिश आप कामयाब होता हुआ देख रहे हैं और यही आपके लिए सबसे सकारात्मक रहेगा। लव लाइफ, शादी की बात फाइनल होने जा रही है, बधाइयाँ ले लीजिएगा अपने AstroFriend से। कुछ स्थिति आपके ऐसे हाथ में आ रही है जो आपको बहुत प्रतीक्षित लग रही होगी। नया प्रपोजल 24-25 दिसंबर, न्यू ईयर बिंदास रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम तो ऑलरेडी थी, इधर सर्दियों में हड्डियों की दिक्कत और बढ़ जाएगी। शुगर आपका थोड़ा सा बढ़ा हुआ रहेगा। लीवर और किडनी पेशेंट्स को मैं विशेष रूप से हिदायत दूँगा कि आप एहतियात बरतें, खान पान पर ध्यान दें, योगा प्राणायाम जरूर करते रहें जो आपके लिए बेहद अनिवार्य रहेगा।
नेक्स्ट बताएँगे हम, लेकिन पहले तुला राशि के बारे में बात कर लेते हैं। तुला की स्थिति बहुत अच्छी नहीं कही जाएगी दिसंबर में। पढ़ाई प्रभावित होगा, कुछ वैचारिक मतभेद किसी दोस्त के साथ बढ़ने की वजह से शिक्षा बिल्कुल भी मन नहीं कहेगी। शिक्षा क्षेत्र में बहुत सारी रुकावटें आपको परेशान करेंगी जो आपने कभी कल्पना नहीं किया था। शिक्षा में कुछ स्थितियाँ ऐसी भी आ सकती हैं जो आपको आंतरिक रूप से हिला दें। वृश्चिक राशि, व्यापार बहुत अच्छा रहेगा, बिजनेस में दिक्कत नहीं आएगी, बिजनेस में कुछ आगे बढ़ सकते हैं। तुला राशि के लिए माफ कीजिएगा, अभी तुला की चर्चा चल रही है, तो तुला राशि वालों के लिए व्यापार में आगे बढ़ सकते हैं आप, वाहन वाहन का सुख मिल सकता है, वाहन परिवर्तन कर सकते हैं, कहीं जमीन जायदाद में भी निवेश कर सकते हैं। ये आपके लिए बहुत शुभ और सकारात्मक रहेगा। आपके ऊपर लोगों का भरोसा बढ़ेगा। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में प्रमोशन के चांसेस हैं। 5 दिसंबर से 8 दिसंबर के बीच में इस प्रकार की स्थिति आ सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए मुश्किलें आ रही हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत अच्छी स्थिति नहीं है, यहाँ पर आप फंस सकते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में जाँच में उलझ सकते हैं। तुला राशि वालों के लिए किसी तरह की उलझनें बढ़ रही हैं, जो आप पर किसी तरह का आरोप, प्रत्यारोप, आक्षेप आदि लग रहा है, जिसको लेकर के आपको बहुत सावधान होने की आवश्यकता है, बहुत सतर्क होने की आवश्यकता है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए तुला राशि में दिसंबर महीना 2019 वर्ष का अंतिम महीना, लेन देन में भी आप पर आक्षेप लगेगा। कोई आपके विरुद्ध षड्यंत्र करता हुआ फंसा देगा आपको, जिस पर आपको बहुत फोकस करने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन तुला राशि 2019 बहुत अच्छा है। मैरिड लाइफ में दिक्कत नहीं आएगी। पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत अच्छा सेट रहेगा। पति पत्नी एक दूसरे के प्रति विश्वास बढ़ा लेंगे। कुछ दिक्कतें थी तो 12 से 16 के बीच में प्रयास कर लीजिएगा। अगर आप आगे बढ़ते हैं, 16 तक वेट करते हैं तो 17 के बाद शायद उधर से उत्तर आए, लेकिन शायद मैं बोल रहा हूं तो बहुत सावधान होकर के आपको इस पे फोकस करना होगा। मैरिड लाइफ को सुधारने के लिए, बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए आपको कदम बढ़ाना ही पड़ेगा। जो आप बढ़ा लेंगे तो दिन आपका अच्छा जाएगा, माह अच्छा जाएगा। लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती है। यहाँ पर ब्रेकअप के चांसेस दिनांक 9 और 10 तारीख में दिखाई देते हैं। कोई नया प्रपोजल 12 और 14 के बीच में आ सकता है। ये प्रपोजल आपके लिए बहुत सकारात्मक रहेगा। शादी की चर्चा आपके साथ तय हो सकती है, फाइनलाइज हो सकती है। <clears throat> स्वास्थ्य, तुला राशि दिसंबर महीना बैक की प्रॉब्लम थोड़ा सा संभव है। अंगूठे में दिक्कत रहेगी, एड़ियों में समस्या रहेगी, यूरिक एसिड बढ़ा हुआ होगा और महिलाओं के लिए तुला राशि के कुछ गायनी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। सर्जरी लगभग निश्चित मान के चलिए, यदि संभावित बताया था डॉक्टर तो मेरी तरफ से 100% होनी ही होनी है।
बचना कैसे, उपाय बताऊँगा। अंतिम राशि की चर्चा कर लेते हैं इस सेगमेंट के। वृश्चिक राशि दिसंबर महीना 2019। वृश्चिक राशि वालों के लिए समय अनुकूलता का पर्याय बनेगा। समय में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। कुछ स्थितियाँ आपके पक्ष में है तो कुछ विपक्ष में है, लेकिन मिला जुला करके दिसंबर महीने में पढ़ाई आप अच्छी कर लेंगे। बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। व्यापार में कुछ मेजर प्रॉब्लम हो सकती है। बिजनेस अचानक से रुक सकता है। बिजनेस में कुछ समस्याएँ ऐसी भी आ सकती हैं जो आप पर ही किसी तरह के आरोप प्रत्यारोप को संभावित करे, जिस पर आपको बहुत फोकस करना है, बहुत सावधान रहना है। वृश्चिक राशि, व्यापार, धन की स्थिति लगभग 12 तारीख के बाद सुधरनी शुरू हो जाएगी और ये लास्ट आते आते बहुत अच्छी हो जाएगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए नौकरी में परिवर्तन का समय दिखाई देता है। 14 तारीख को प्रयास करें आप, 22 तारीख को प्रयास करें, 28 तक 100% रिजल्ट आपके सामने दिख सकता है, बशर्ते आपके जन्म कुंडली में भी योग संयोग चल रहा हो। गवर्नमेंट सेक्टर 16, 22, 26 परिवर्तनशील है। इंटरव्यू में सफलता मिलेगी, आउट ऑफ टर्न प्रमोशन के चांसेज हैं, लोगों का दोस्तों का साथ बना रहेगा, वाहन परिवर्तन कर सकते हैं। जमीन जायदाद में निवेश के लिए माह उत्तम नहीं है। दाम्पत्य जीवन, पत्नी के साथ रिश्ता मधुर रहेगा, कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है जो आपके लिए बेहद सकारात्मक रहेगा। यही आप पर बहुत ज्यादा भरोसा करने का एक बहुत बड़ा कारण बनेगा। भरोसा अगर आप पर कोई कर रहा है तो वो आपके लिए बेहद सकारात्मक रहेगा। लोगों की प्रसन्नता के शिकार होंगे, दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार की गुंजाइश नहीं बनती है। लव लाइफ उलझा उलझा सा रहेगा। लव लाइफ में कुछ समस्याएँ इस प्रकार की भी आ सकती हैं जो आप पर ही आरोप स्टैंड करा दे। लव लाइफ को लेकर के बहुत सतर्क रहिएगा, सावधान रहिएगा। क्या उपाय करें? सिंह कन्या तुला और वृश्चिक राशि वालों के लिए उपाय बता देते हैं। एक लाल रंग की रुमाल में थोड़ा सा पीली सरसों बांध लीजिएगा। दिसंबर में कभी भी, एक दिसंबर, दो दिसंबर से लेके कभी भी, जब भी ये कार्यक्रम देखें और आपको पता है कि आपकी राशि सिंह है, कन्या है, तुला है या वृश्चिक है, लग्न अगर ये है तो लग्न वाले भी उपाय कर लें, क्योंकि राशि और लग्न में उपाय करने का आनंद दोनों में आता है। दोनों को कंसीडर किया करिए। प्रकृति ने दोनों दिया है तो प्रयोग भी दोनों करिए। आप करते ही आपको रिजल्ट दिखेगा। तो पीली सरसों रख लीजिएगा लाल रंग की रुमाल में, छोटे से कपड़े में, और इसे एक रात सिरहाने रखना, बस एक रात। अगली सुबह जब आप प्रातःकाल उठें तो नहा धो करके घर से निकलकर किसी पौधे आदि के नीचे डाल दीजिएगा। चौराहे पर मत फेंकिएगा और किसी के दरवाजे पे ना रखिएगा, पता चले कि कह दे कि भैया टुटका टुटका कर रहे थे। बस इतना सा करिएगा। जानकारी दे देते हैं, सात आठ नौ दिसंबर आप हमसे मिल सकते हैं इंदौर में। चौदह पंद्रह सोलह दिसंबर चंडीगढ़। 26 दिसंबर को पूर्णाहुति है यज्ञ की, जो 22 दिसंबर से 26 दिसंबर लगातार चलेगा, पाँच दिन गाजियाबाद में। आने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। करना क्या होगा, दिए गए नंबर्स पर आप बस व्हाट्सएप करें सूर्य ग्रहण महाअनुष्ठान करके, आप तक पूरी जानकारी मैसेज के माध्यम से या कॉल के माध्यम से पहुंच जाएगी। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, प्यार बनाए रखिएगा और ये मोहब्बत हमारी आपकी यूं ही चलती रहेगी। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राम।